Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड होता है हमारे commerce क्लास वाले बच्चों के जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions की वीडियो। बात करने वाले हैं आज TYBCom class semester 6 most important questions of commerce 6। अभी से ध्यान रखना, आपका इस मंथ एंड तक जितने भी आपके सब्जेक्ट है कंप्लीट मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करा दूंगा। एक इनफ टाइम आपके पास मिलता है तो अच्छे से सिस्टमेटिक तरीके से जाके आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हो। ध्यान रखना अभी से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए जा रहे हैं कंप्लीट अपने आउट ऑफ मार्क्स कवर होने चाहिए, इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं दे रहा हूँ, इसलिए नंबर ऑफ आपको मीन्स आप देखोगे, अ, क्वेश्चंस आपको थोड़ा ज़्यादा दिखेंगे। बट इंपॉर्टेंट से पहले आपको सिलेबस एंड पेपर पैटर्न की नॉलेज होना ज़रूरी है। सिलेबस एंड पेपर पैटर्न की बात करेंगे। पहला टॉपिक, सेकंड, पहला टॉपिक है humanresourcemanagement. और हर एक यूनिट आप बोल सकते हो, हर एक यूनिट के अंदर तीन सब पार्ट्स आपको दिखेंगे। commerce में कंप्लीट यही पैटर्न आपका चलेगा, तीन यहाँ पे, तीन यहाँ पे, तीन इधर और तीन इस तरीके से आगे भी दिखेंगे, बोले तो फोर्थ वाले में भी दिखेंगे। क्लियर है? यही पैटर्न आपका चलता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन भी काउंट कर लो इसी टाइम के नंबर ऑफ क्वेश्चन टोटल कितने हैं। अगर मैं फर्स्ट की बात करूँ तो टोटल फर्स्ट यूनिट की बात करूँ टोटल 10 क्वेश्चन आपके सिलेबस में है। सेकंड की जब बात करता हूँ टोटल 13 क्वेश्चन है। नेक्स्ट की जब बात करते हैं टोटल 16 क्वेश्चन है। लास्ट वाले की जब बात करेंगे टोटल 17 क्वेश्चन है, टोटल 17 क्वेश्चन। और जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप काउंट कर लोगे टोटल क्वेश्चन है 56। किसी भी सब्जेक्ट का जब मैंने आईएमपी दिया है तो पहले क्वेश्चन काउंट करा दिया, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं। और इम्पोर्टेंट अपना ऑब्जेक्टिव्स को अगर मैं छोड़ दूं, 80 आउट ऑफ 80 के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको दिया गया है कि ये कवर हो जाना चाहिए, अपना कवर हो जाना चाहिए। तो मैंने क्या किया, जितने भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके होते हैं सिलेबस में आउट ऑफ अगर आपको कवर करना है, केटी वालों की बात नहीं हो रही, मैंने वर्ड यूज़ किया भाई अगर एक अच्छा स्कोर करना है आपको, मीन्स आउट ऑफ मार्क्स आपका कवर होना चाहिए, तो जितने भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं उसका मैं कर देता हूँ 50%। कितना परसेंट? 50%। और मैं 56 का 58 करता हूँ तो टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस निकल के आते हैं 28 क्वेश्चंस।
तो ये समझो कि इसका मतलब है कि अगर प्रॉपर बेस्ट पेपर कवर करके आना है तो 28 क्वेश्चंस आपको करने पड़ेंगे। क्लियर है? I hope clear concept होगा। सिलेबस आप देख लेना। सबसे इंपॉर्टेंट है पेपर पैटर्न। पेपर पैटर्न में, पेपर पैटर्न में ध्यान रखना, यहाँ पे मैं ऑब्जेक्टिव्स की बात नहीं करूँगा, ये जो आपका ऑब्जेक्टिव्स पार्ट है इसको आपको हर एक टॉपिक में कवर करना पड़ेगा। तो ये 20 मार्क्स की बात नहीं है, आगे रिमेनिंग बट ये बैलेंस का इंपॉर्टेंट है। और ध्यान से समझो इधर, एनी टू आउट ऑफ थ्री कहाँ से मॉड्यूल वन से पूछा जाएगा, कितने मार्क्स का, 15 मार्क्स। चलिए 15 मार्क्स का रहेगा। 15 मार्क्स में ध्यान रखना कि कुछ बच्चों का डाउट कंफ्यूजन भी रहता है सर कितने पॉइंट लिखना है और कितने पेज लिखना रहता है। तो 7.7 टू 8 मैक्सिमम होता है, मैं 8 बोलता हूँ, 7 टू 8 मैक्सिमम पॉइंट, तो 6 टू 8 के बीच में आप लिख सकते हो पॉइंट्स। एंड अगर पेज की जब बात करते हो 2.5 पेज आपका लिखना पड़ता है। क्लियर है? तो मॉड्यूल वन क्लियर हो गया। 15 मार्क्स के दो क्वेश्चन आएंगे, सेम यही पैटर्न आपका चलता है, 15 15 15, तो ये हो गया 60 प्लस ये 20 का आपका शॉर्ट नोट्स रहेगा। सब में यहाँ पे लॉन्ग में एक एक ऑप्शन मिलेगा, मतलब तीन में से दो कवर करो, तीन से दो, तीन से दो, तीन से दो, बट यहाँ पे रहेगा चा-, छः से चार कवर करना है। शॉर्ट नोट्स में कितने पॉइंट्स लिखने हैं सर? 4 टू 5 पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे, मैक्सिमम 5 लिखना है। पेज की जब बात करोगे 1.5 पेज आपको यहाँ पे लिखना पड़ता है। क्लियर है? मीनिंग दोनों में कंपलसरी है। अगर लॉन्ग में आपको डिफाइन याद है तो बेस्ट होता है, अगर नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसी तरीके से लिख सकते हो। अब सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव्स की बात नहीं करने वाले, मीन्स ऑब्जेक्टिव में कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, वो तो पूरा टॉपिक आपको कवर करना है। ट्रू एंड फॉल्स एमसीक्यूज आपको टेन टेन मार्क्स का पूछेंगे तो उसकी बात नहीं, सीधा यहाँ से स्टार्ट करेंगे। और ध्यान से सुनना, जो बच्चा ये वीडियो एंडिंग टाइम पे जाके देखेगा तो उनको सबसे पहले क्या करना है, ये क्वेश्चन नंबर 2 जितने भी क्वेश्चंस मैंने लिखे ध्यान से सुन लो, जितने भी क्वेश्चन मैंने लिखे, कितने लिखे, 1 2 3 4 5 6, 6 क्वेश्चन लिखने, 6 के 6 क्वेश्चन कवर कर लो, 15 मार्क्स, ध्यान से सुन लो वर्ड, आप 15 मार्क्स का लॉन्ग 100% कवर हो जाएगा। यहाँ देखो क्वेश्चन नंबर 2 में मैं 100% वर्ड लगा रहा हूँ, 100% वर्ड लगा दिया कि मतलब 100% 15 मार्क्स आपका कवर हो जाएगा। इसका तो कोई मीन्स डाउट ही नहीं है, कैसा भी पेपर सेटअप होने दो, 15 मार्क्स आपका फिक्स हो गया। और एक बेनिफिट आपको मिलेगा कि 5 मार्क्स का आपका शॉर्ट नोट्स भी इसी में से कवर हो जाएगा, तो मतलब हो गया सिर्फ 15 प्लस 5 20 मार्क्स का बेनिफिट आपको इस 6 क्वेश्चन से होने वाला है। तो पहले यही 6 क्वेश्चन आपको फॉलो करने हैं। क्वेश्चन देख लो जरा क्या है, एक्सप्लेन स्टेप्स इन एस आर एम, पहला ही टॉपिक है, ध्यान रखना, मॉड्यूल 1 मेंशन किया ताकि क्वेश्चन ढूंढने में आपको कोई दिक्कत ना हो जाए। जॉब एनालिसिस के बारे में पढ़ लेना, उसके कंपोनेंट क्या है, उसकी टेक्निक्स क्या है, इस सिलेक्शन के बारे में पढ़ना, उसकी टेक्निक्स क्या है। क्लियर है कि नहीं? नेक्स्ट कॉन्सेप्ट यानी प्रोसेस ऑफ सिलेक्शन प्रोसेस, मतलब टोटल 6 क्वेश्चन, 6 क्वेश्चन कितने मार्क्स देंगे, 20 मार्क्स। जो बच्चे अभी से प्रैक्टिस कर रहे हैं उनको तो लाइन से जाना है, जो बच्चे ये वीडियो एंडिंग टाइम पे देखेंगे तो उनके लिए सजेशन है, पहले ये क्लियर करो, 20 मार्क्स का आपका बेनिफिट हो गया, 20 मार्क्स। उसके बाद आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, केटी वालों के लिए तो ये इनफ हो गया, दो क्वेश्चन आप कवर कर लो, खत्म हो गया, केटी का टेंशन आपका दूर। मतलब बारह क्वेश्चन अगर आपने कर लिया तो आपका केटी का टेंशन खत्म हो जाएगा। बट हंड्रेड परसेंट करना है, ये चीज़ ज़रा ध्यान देना, क्योंकि यहाँ पे भी फिफ्टीन मार्क्स का आपका बेनिफिट तो मिलेगा, प्लस एक और बेनिफिट आपको देखने मिल सकता है फाइव मार्क्स के शॉर्ट नोट्स का, मतलब ट्वेंटी मार्क्स का आपका बेनिफिट आपको दिखेगा। लॉन्ग आंसर की जब बात करेंगे, यहाँ पे भी मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट आपका कवर हो जाएगा। परफॉर्मेंस अप्रेजल का मेथड पढ़ लेना, बेनिफिट्स पढ़ लेना, दोनों कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना है, मेथड्स पढ़ना है, बेनिफिट्स आपको पढ़ लेना है। नेक्स्ट है आपका importance, importance of potential appraisal. Next है concept and importance career planning का लेके आता है, concept and need of successive planning आता है, concept and techniques of counselling आता है। छह क्वेश्चन जो आपका क्लियर करा देंगे फिफ्टीन मार्क्स प्लस फाइव मार्क्स का शॉर्ट नोट्स। मैं फिफ्टीन की तो गारंटी बोल रहा हूँ आएगा, और फाइव मार्क्स का भी चांस आपका बन सकता है। इतने क्वेश्चन ध्यान रखना, जो बच्चे एंडिंग में जिनके पास टाइम काफ़ी कम बचेगा, ये दो क्वेश्चन कवर कर लेना, बाकी ऑब्जेक्टिव्स आपके हो जाएंगे तो केटी का टेंशन आपका दूर हो जाएगा। बट जो बच्चे अभी से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनको तो भाई लाइन टू लाइन चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ये होने के बाद क्वेश्चन नंबर फोर पे जरा आ जाओ। क्वेश्चन नंबर फोर में भी one two three four five six छः छः क्वेश्चन का सीरीज में लेके रखूँ, क्लियर है कि नहीं है? तो फर्स्ट आपका मतलब one two three four five six question आपको हाई होप हर एक बच्चे को क्लियर दिख रहा होगा, क्लियर है? देख लो क्या है, और स्क्रीनशॉट आपको लेना वो भी ले सकते हो। क्वेश्चन आप लोग रीड कर लेना, मुझे लगता है वैसे भी दिख रहा होगा क्वेश्चन प्रॉपर क्या लिखा गया। क्लियर, छः क्वेश्चन हो गए। और यहाँ से भी जो क्वेश्चंस मैंने रखे हैं फिफ्टीन मार्क्स आपका बेनिफिट हो जाएगा। फिफ्टीन का लॉन्ग आंसर कंपलसरी वाले बोल दिया हूँ, कंपलसरी कवर ही हो जाएंगे आपके। क्लियर है? नेक्स्ट बात करेंगे ज़रा क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव आप देख लो ज़रा क्वेश्चन क्या है, स्क्रीनशॉट ले लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो या फिर नोट करना आप नोट कर सकते हो। टॉपिक क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ कंपिटेंसीज। क्लियर है? नेक्स्ट है explain the process of creating innovative organisation, model four से ढूंढने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। नेक्स्ट है discuss the importance of human resources information system. Next है learning organisation and next question है innovation culture and need of need of innovation culture in an organisation. Last है एम्प्लॉइज एब्सेंटिज्म का कॉन्सेप्ट है जो कि आपको कवर करना है एंड उसके क्या क्या कॉसेस हो सकते हैं। अब ध्यान से ये वर्ड सुन लेना, छः क्वेश्चन आपको दिया हूँ, मल्टीप्लाई फोर टोटल हो गया ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस।
तो सबसे पहले आपको ये 24 क्वेश्चंस यहाँ लिख दे रहा हूँ, 24 क्वेश्चंस ध्यान से सुन लो। हर एक बच्चे की मैं बात कर रहा हूँ, 100% कवर करना है। कितना कवर करना है? 100% आपको कवर कर लेना है। 100% वर्ड यूज़ करो तो ध्यान रखना कवर कर लेना है। उसके बाद क्योंकि इसका बेनिफिट क्या है ध्यान रखो, 15 15 15 15 60 मार्क्स तो आपके फिक्स हो जाएंगे, मतलब 60 मार्क्स फिक्स हो जाएगा, ये तो मिलने वाला ही आपको। प्लस मिनिमम 10 मार्क्स के शॉर्ट नोट्स में भी उनका बेनिफिट आपको दिखेगा, मिनिमम काउंट हो रहा है, 70 मार्क्स का आपका पेपर कवर हो जाएगा इतने में। क्लियर है? इतना 100% होने के बाद ही आपको शॉर्ट नोट्स पे आना है। एंड शॉर्ट नोट्स पे भी मैंने मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ही रखे हैं, बट कंडीशन ये है कि ये 24 क्वेश्चन, 24 क्वेश्चन 100% बहुत अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करके हो जाए उसके बाद ही आना है, क्योंकि ऑलमोस्ट आपका ध्यान रखना कि ये जो 70 मैंने लिख दिया है, 60 टू 70 मार्क्स आपके 100% बन जाएंगे, 60 मार्क्स से लेके 70 तक। इनकेस अगर किसी कोई लॉन्ग में नहीं आया तो शॉर्ट में देखने मिल सकता है, हो सकता है अगर कुछ डिफरेंट आ रहा है तो उसका बेनिफिट आपको शॉर्ट नोट से मिल जाएगा, मतलब यहाँ से मिल जाएगा। तब इन क्वेश्चंस पे आना है। और जरा ये क्वेश्चंस आप देख लो। इंपॉर्टेंस ऑफ humanresourcemanagement ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट है limitation of the performance appraisal है। नेक्स्ट है method of training and development, ये ट्रेनिंग के स्पेलिंग सही कर लेना आप लोग। इंपॉर्टेंस ऑफ मेंटरिंग का है, measures of employees morale, workforce diversi diversify, last है डाउन स्विचिंग। क्लियर? कितने क्वेश्चन हो गए ध्यान से देखो, 1 2 3 4 5 6, ये छह क्वेश्चन एक्स्ट्रा इसलिए लग दिए, ध्यान रखना 24 प्लस 6 30 क्वेश्चन। अब बच्चे बोलेंगे सर 28 आपने बोला था तो 30 क्वेश्चन कैसे दे दिए, तो ध्यान से देख लो, सुन लो, समझ लो क्या बोल रहे हैं। मैंने बोला था कि 24 कवर करो पहले आप, 24 आपका इतना कवर करा के दे देगा, उसके बाद एक्स्ट्रा दे दिया भाई। ये, ये उनके लिए जिनके पास एक एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है, जो अभी से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देंगे अभी से, क्योंकि अभी एग्जैक्ट आप अगर काउंट करोगे भाई 90 डेज, मैं बोल रहा हूँ अगर जैन से भी स्टार्टिंग से काउंट करोगे तो ये मान के चलो आपका जो पेपर होता है मार्च एंड के बाद ही स्टार्ट होगा, मार्च एंड काउंट करो आप तो 90 डेज एक इनफ टाइम बचा है। 90 डेज में आप काउंट कर लो भाई 30 दिन, मतलब अगर पर डे वन क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट कर दिया अभी से तो इनफ हो जाएगा। अब आप काउंट कर लो 3 दिन में एक क्वेश्चन भी प्रिपरेशन अभी से करोगे तो भी हो जाएगा। ये तो उनके लिए जिनके पास टाइम है, जिनके पास टाइम नहीं है 24 क्वेश्चंस इनफ है। एक एवरेज स्कोर मतलब आपका कितना मैंने बताया 60 टू 70 मार्क्स आप पहुंच जाओगे विदाउट ऑब्जेक्टिव्स की मैं बात कर रहा हूँ। टाइम बचे 10 मार्क्स के लिए एक्स्ट्रा ये पढ़ने पड़ेंगे, जिसमें आपका मतलब एक गारंटी हो जाएगी कि आपका 80 मार्क्स का पेपर ऑब्जेक्टिव्स को छोड़ दो तो आपका ईजिली कवर हो जाएगा इस 30 क्वेश्चन में। क्लियर है? I hope हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है। स्क्रीनशॉट लेना आप ले लो, क्वेश्चन नंबर 6 का भी, क्वेश्चन नंबर 5 का भी ले लो।
पीछे जो क्वेश्चन है वो भी देख लो, क्वेश्चन नंबर फोर भी, question number three, question number two. Clear है यहाँ तक का कॉन्सेप्ट? आई होप हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। फिर भी अभी भी किसी को commerce के रिगार्डिंग कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन अगर लग रहा है कि सर डाउट है, कंफ्यूजन है, कोई आंसर नहीं मिल रहा है, तो आंसर तो वैसे मिल जाएंगे। मैंने सीधा क्वेश्चन आपका मीन्स मॉडल भी फिक्स कर दिया कि भाई कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस बने हैं या फिर मैंने कहाँ से क्वेश्चंस रखे हैं, ईजिली आपको मिल जाएगा। फिर भी किसी को कोई डाउट, कोई कन्फ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करना, या फिर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करना है। और मैंने बताया इस मंथ के एंड तक जितने भी आपके सब्जेक्ट है उसके मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करा के दे दूंगा, ताकि बच्चों को ईजिली 90 डेज का टाइम मिल जाए प्रॉपर प्रैक्टिस करने के लिए। क्लियर? आई होप बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। तो चलिए मिलेंगे अगली वीडियो में, जहां पे बात करेंगे आपके सिमिलर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी आपके अदर रिमेनिंग सब्जेक्ट बच गए हैं उसके बारे में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।